आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
देखो हमें कहा गया टू सक्सेसिव डिस्काउंट, देखो दो सक्सेसिव डिस्काउंट दे रहे हैं of 30% and 70% are given, what will be the net discount. तो जो है नेट डिस्काउंट क्या होगा हमसे पूछ रहा है इन परसेंटेज, परसेंटेज बताना है नेट डिस्काउंट का हमें। तो देखो हमें पता है जो डिस्काउंट दिया, जो दिया जाता है वो मार्क प्राइस पर दिया जाता है, तो हम मान लेते हैं let mark price is equal to hundred rupees मान लेते हैं कि मार्क प्राइस जो है हंड्रेड रुपीज था। अब देखो सक्सेसिव डिस्काउंट दे रहा है 30% का और 70% का, तो सेलिंग प्राइस फिर आर्टिकल का क्या हो जाएगा। देखो सेलिंग प्राइस की बात करेंगे तो हमें पता है डिस्काउंट मार्क प्राइस पर दिया जाता है। देखो पहला डिस्काउंट 30% का, तो हम कह सकते हैं कि जो मार्क प्राइस है उसे 30% कम में, 30% कम में सेल कर रहा है, तो उसका मतलब हो गया 100 का 70% हो जाएगा। जब 30% कम होगा तो 100 माइनस थर्टी कर देंगे हम, तो 100 का 70% हो गया। अब देखो सक्सेसिव डिस्काउंट के केस में जो हमारा डिस्काउंटेड प्राइस होता है, पहले डिस्काउंट देने के बाद जो सेकंड डिस्काउंट होगा वो डिस्काउंटेड प्राइस पर ही डिस्काउंट दिया जाता है। तो जो ये 100 मल्टीप्लाई बाय 70 डिवाइड बाय 100 है, इसी पर हम दूसरा डिस्काउंट देना है 70% का। अब देखो हमें डिस्काउंट 70% का देना है तो 100 माइनस 70% जो है उसकी वैल्यू हो जाएगी, मतलब मल्टीप्लाई किससे करेंगे हम, 30 बाई 100 से करेंगे, क्योंकि जो डिस्काउंटेड प्राइस है उसका 30% ही तो बचेगा जब 70% डिस्काउंट दे दिया तो, तो मल्टीप्लाई बाय 30 डिवाइड बाय 100 कर दिया हमने। अब देखो सेलिंग प्राइस हमारे पास कितना आ गया, 100 से 100 कैंसिल आउट कर सकते हैं हम, एक जीरो से एक जीरो काट दी, एक जीरो से एक जीरो काट दी हमने, तो सेवन इंटू थ्री मतलब ट्वेंटी वन रुपीज जो है हमारे पास सेलिंग प्राइस आ गया। देखो मार्क प्राइस जो है हंड्रेड रुपीज था, सेलिंग प्राइस ट्वेंटी वन रुपीज है, तो हमें पता है डिस्काउंट, नेट डिस्काउंट की बात करेंगे, नेट डिस्काउंट कितने का होगा, net discount will be equal to mark price minus selling price होता है। मार्क प्राइस हमारे पास कितना है, हंड्रेड रुपीज है, तो hundred minus selling price twenty one कर देंगे तो डिस्काउंट, नेट डिस्काउंट कितने रुपीज का आ गया, सेवेंटी नाइन रुपीज का आ गया। तो नेट डिस्काउंट का परसेंटेज हमारे पास कितना हो जाएगा वो भी हम फाइंड आउट कर सकते हैं। देखो net discount percentage will be equal to, देखो सेवेंटी नाइन रुपीज का तो डिस्काउंट मिल रहा है हमें, और किस पर मिल रहा है, हंड्रेड रुपीज पर मिल रहा है, तो किसके रिस्पेक्ट में हम लिखेंगे, हंड्रेड रुपीज के रिस्पेक्ट में, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड परसेंटेज के लिए कर दिया हमने, हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल आउट कर देंगे तो डिस्काउंट परसेंटेज हमारे पास कितना आ गया, सेवेंटी नाइन परसेंट का आ गया। तो नेट डिस्काउंट परसेंटेज कितना आ गया हमारे पास, सेवेंटी नाइन। इन परसेंटेज में पूछा तो सेवेंटी नाइन हमारा आंसर हो जाएगा। So option two will be correct answer to this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।